असलाम लेकुम स्टूडेंट्स, The Concepts of Information Technology Series में खुशाम दीद, इस सीरीज का आज हमने फर्स लेक्चर स्टार्ट करना है और यह चेप्टर शिक्स में से है, चेप्टर शिक्स है हमारा Operating Systems and Utility Programs, उसमें जो टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, वो है कि सॉप्ट्वेर क्या होता है और टाइप साफ सॉप्ट्वेर, यह आज हमने डिटेल से डिस्कस करना है, चले स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हम देखेंगे कि सॉप्ट्वेर क्या होता है, A set of instructions given to the computer to solve a problem is card software, कि वो हिदायात का जो set होता है, instructions होती है, जो हम computer को देते हैं, किसलिए देते हैं, to solve a problem, कि आपने कोई भी problem को solve करना है, इसे आप software करते हैं, वो problem कोई भी हो सकता है, स्पोज आपने एक कोई MS word है जैसे वो आप चलाते हैं तो उसमें आप कोई application वगरा टाइब करते हैं तो वो भी आप एक problem है कि आपने एक application को टाइब करना है तो उसके लिए जो instructions computer को दी जाती है वो आप software कहला दी है software is also cards program software को आप program भी बोलते है different types of software are used to solve different problems मुखले problems को solve करने के लिए मुखले software होते हैं ऐसे नहीं होता कि एक ही software के साथ आप हर काम कर सके हर काम को करने के लिए अलग-अलग software होते है अगर आपको जैसे आपने कोई gaming के लिए software चाहिए तो उसके लिए अलग software होगा अगर आपने कोई movies वगारा को watch करने के लिए कोई software की जुरूरत है तो उसके लिए अलग software होगा computer works according to the instructions written in the software computer उनी हिदायात के मुताबिक काम करता है जो उस software में लिखी जाती है जैसे कि हमने पहले पढ़ा हुआ है कि computer खुद से कोई काम नहीं करता है computer को जो instructions दी जाती है वो उसी के मुताबिक काम करता है तो वो instruction software के अंदर होती है वो उनी के मुताबिक ही काम करेगा computer cannot perform any task without software computer software के बगार कोई काम ही नहीं कर सकता आप ऐसे देखें जैसे human body है तो उसके अंदर अगर soul ना हो तो वो कोई हम इनसान कैसे कोई काम कर सकते हैं तो इसी तरह computer की soul भी उसका software होता है software के आगे types हैं types जो software को हम दो हिस्सों में divide करते हैं system software और application software system software क्या होता है system software is a set of programs to control and manage the actual operations of our computer hardware system software क्या होता है यह भी programs है software को आपने ऐसे देखना है यह set of instructions होती है system software कौन सी instructions होती है या कौन सी programs होती है जो आप computer की hardware की operations है उसे control करना है उनके लिए होती है आप ऐसे देखें जैसे नाम से ही जाहर है कि ऐसे software जो हमारे system को ही manage कर रहा होता है या control कर रहा होता है उसे system software कहेंगे it controls the usage and allocation of different hardware components यह किसलिए इस्तमाल होता है कि आप जो computer के अंदर मुकलिफ hardware attached है जैसे keyboard है mouse है printer है scanner है monitor है इनको किस तरह use किया जाए और cookie allocation को allocation किस तरह की जाए it enables application programs to execute properly और इसके साथ साथ जो हमारी दूसरी category है application programs की उनको भी smoothly चलाने के लिए execute कराने के लिए यह जरूरी होता है it controls basic operations as follows यह जो computer के basic operations है उनको control किस तरह करता है जैसे first step saving data on disk आपने data को hard disk पे save करना है तो उसके लिए भी जो instructions आप दे रहे होते हैं वो system software के थ्रू जा रही होती है making computer to work for us computer के साथ आपने जो communication करनी होती है वो भी आप system software के थ्रू करेंगे printing का document आपने एक document को print करना है तो उसके लिए आप simple control plus P press करते हैं तो अगर system software ही ना हो तो आपको उसकी पूरा जो software है वो या instructions है वो आपको खुद से लिखनी पड़ेंगे उसके बाद है type of system software system software की कौन सी types है उसकी system software को broadly हम चार types में divide करते हैं operating system है utility programs होते है device drivers होते हैं और language processors होते हैं सब अले हम देखते हैं operating system क्या होता है operating system is a set of programs that manage all computer components and operations यह भी set up programs है जो software है आपने यह याद रखना है कि हो set up instructions है वो मुखलेफ चीजों के लिए होते हैं तो operating system भी set up programs होते हैं that manage all computer components and operations यह operating system हमारा system software होता है यह computer के components को और operations को manage कर रहा होता है computer के साथ जितने भी हमारे components attach है उन सब को manage भी करेगा और उनके उपर जो भी operations perform करने होते हैं वो भी operating system का ही काम होता है it is the most important software that runs on a computer यह computer का सबसे important software है अगर यह software नहीं होगा तो इसका क्या नुक्सान होगा आपको हर दफा आपने computer के language आपको नहीं आती अगर आपने document एक page को भी print करना है तो हर दफा आपको उसका अलग से आप प्रोग्राम लिखना पड़ेगा it must be installed on every computer यह हर computer पे install होना चाहिए the user interacts with the computer through operating system user operating system के जरिये ही computer के साथ communicate करता है हमें देखें कि computer के जितने भी hardware है हम उनकी command खुछ से नहीं दे रहे होते हमारे सामने जैसे mostly windows चल रहे हैं तो icon बने होते हम उन पे double click करते हैं और वो हमारे सामने open हो जाता है अगर यह ना होता तो हमें computer के साथ communicate करने के लिए हर दापा उसकी instructions को लिखने पड़ती तो यह user को interface भी provide करता है उसके बाद है important task of operating system operating system के important task कौन से कौन कौन से एहम काम जो है वो operating system करता है it loads program into memory and executes them जैसा कि आपको पता है कि जो भी program हमने चलाना होता है उसे memory में लाना बहुत जरूरी होता है memory हमारी RAM है random access memory और फिर उसे execute करना होता है तो यह काम भी operating system का होता है it controls the operation of all the devices जितनी भी devices है जैसे हमारा keyboard है mouse है monitor है speaker है CPU है scanner है इन सब के operation को भी operating system ही control करेगा it manages files and folders जितने भी हमारे computer के अंदर files पढ़ी है या folders बने हुए उनको भी यह operating system ही manage करता है it provides the facility to create password to make sure it is not used by unauthorized person कि इसके इलावर यह facility भी operating system देता है कि आप password create करें अगर आप चाहते हैं कि आपकी system को आपके इलावर कोई access ना करें unauthorized बन्दा आके आपकी system के अंदर कोई changes ना करें तो आप उसके उपर password लगा सकते हैं और operating system यह यह facility आपको देता है it identifies the hardware problem and display message to solve them इसके इलावर यह क्या करता है आपके computer के साथ जितने भी hardware attached है अगर उनमें कोई problem आ जाता है तो उनको भी identify भी करता है फिर उसके बाद आपको messages भी show कराता है ताकि आपने solve कर सके मुक्तलिब example है operating system की Microsoft Windows बहुत ज्यादे use होता है जो हमारी आजकल की market है जैसे बहुत starting में तो mostly 95% जो था market में Windows के ही users थे फिर उसके बाद थोड़े से अब कम हो गए के Linux के भी आ गए तो 80% से अब अब भी market में Windows के ही users है Linux है, Unix है और Apple वालों का अपना operating system भी है इसे Mac operating system भी कहते है Macintosh भी बोलते है इसके बाद है next हमारे पास utility programs utility programs क्या होते है a utility program is a type of system software यह भी system software की ही type है that is used for effective management of computer system अब यह किसके लिए इस्तामाल होते है, operating system था user को हमारे computer के साथ interaction provide कर रहा था उसके जितने भी उसके साथ hardware attached थे उन्हें manage कर रहा था तो यह utility program क्या करता है फिर आगे computer system की effective management के लिए the user can use utility program to perform maintenance tasks related to different devices and programs user is a utility program के जरीए क्या करता है उसके computer के जितनी भी devices उसके साथ attached है तो उनके maintenance tasks जो है वो आप utility programs के जरीए perform कर सकते हैं जैसे file viewer आपने file को view करना है तो उसके लिए utility program इस्तमाल होगा backup utility backup के लिए क्या आपने data का backup लेना है तो उसके लिए backup utility इस्तमाल होती है file compressor file compressor क्या करता है कि आपकी computer के इंदर जितनी भी files है उनके size को कम करता है diagnostic utility यह क्या करता है कि अगर आपके hardware यह software में कोई problem है तो उनको detect करता है antivirus software क्या करता है कि अगर आपकी computer के अंदर कोई virus आ गया है तो उसको remove करने के लिए इस्तमाल होता है तो देखें अगर यह utility programs किस के लिए है यह आपके system को चलाने के लिए रही है आपके system को चलाने के लिए ज़रूरी है वो operating system है operating system के बाद ही क्या करेगा system के computer system के जो maintenance tasks के लिए आप utility programs को use करेंगे next हमारे पास है device drivers device driver के device क्या है जो भी components computer के साथ attach है device driver is a type of system software that controls the operations of a device device driver एक system software होता है वो आपकी device के operations को control करता है कि जो device आपकी computer के साथ attach है वो printer है वो scanner है वो keyboard है वो mouse है monitor है उनके उनके जो operations है उनको control करने के लिए जो software इस्तमाल होता है उसे आप device driver का नाम लेते हैं and operating system uses a device driver to communicate with a device operating system क्या करता है device driver को use करता है उस device के साथ communicate करने के लिए suppose उसे printer के साथ करना है communicate करना है तो उसका भी driver होगा many device drivers are automatically installed with windows बहुत सरे device drivers जो है वो automatically खुद से ही जैसे आप windows install करते हैं उसके साथ हो जाते हैं अगर नहीं भी होते तो आप फिर वो खुद से बाद में manually करने पड़ते हैं all devices attached to the computer need the device driver such as printers, modem and sound card जितनी भी devices computer के साथ attach होती है तो उनके लिए device driver के जरूए जैसे printer है, modem है या sound card बगएरा है और यह device driver कौन प्रोवाइड करता है जो device manufacturers होते हैं वो उसके साथ आपको device driver भी प्रोवाइड करते हैं language processor क्या होते है language processor भी system software है जैसे कि आप जानते कि computer हमारा हमेशा काम करता है machine language machine language 01 पर मुस्तमिल होती है और उसे understand करना आम user के लिए बहुत मुश्किल था तो उसके लिए हम जा करते थे कि हमारे पास high level languages आ गए थी high level languages जो है English languages होती है जिसमें आप computer को instructions जो है आप इस तरह देते हैं कि हमेन उसे समझ सकता है जिने आप source code का नाम देते हैं जो हमारे पास processor हो सकते हैं जैसे compiler है interpreter है या assembler है compiler जो है आपका high level language को machine language में convert करता है आपका interpreter भी आपकी high level language को machine language में convert करता है मगर वो आपकी line by line या statement wise कर रहा होता है और assembler जो है assembly language को machine language में convert करता है तो language processor भी system software की ही type है तो यह चार type हैं जो हमारे system software की हैं next हमारे software की type थी application software application software क्या होता है application software is used to perform various tasks are applications on the computer यह किसलिए इस्तमाल होता है कि आपकी computer के उपर मुक्लिफ task के लिए होता है application software जैसे suppose अगर आपने कोई gaming के लिए software चाहिए तो उससे वह एक आपकी खास काम के लिए वह आपकी system को चलाने के लिए नहीं है तो उससे आप application software होगा जैसे अगर आपके word processor है MS word है तो वह आपका application software है application software uses the operating system in order to function application software को operating system की जुरुत पड़ती है ताकि वह उससे चलाया जा सके सबसे पहले हमें system software के हमारे जो computer है उसमें install होना चाहिए operating system आप कोई भी कर ले Windows कर ले Linux, Unix या Mac कर ले उसके बाद आप उसके ऊपर application software कोई भी install करके अपना काम कर सकते है it runs on the top of operating system यह operating system के उपर ही top पे ही काम करता है example है जैसे word processor है जैसे MS word, spreadsheets such as MS Excel and Lotus 123 etc और उसके बाद database software है जैसे MS Access है, Oracle है और graphics software है जैसे CorelDraw and Adobe Photoshop यह सारी जो example है यह application software की है next हम देखते हैं कि difference क्या है system software और application software का difference क्या होता है system software को हम देखते हैं सबसे पहला point है it is general purpose software यह general purpose होता है यह किसी सिर्फ एक खास काम के लिए इस्तमाल नहीं होता है मगर application software जो है यह specific purpose है जैसे अगर windows किया है तो उसके उपर हमने कोई सिर्फ एक काम नहीं करना वो general ही होता है और अगर application software में अगर word processor की बात करें तो ms word है अगर उसमें तो वो किसलिए इस्तमाल होगा आप अपनी कोई application type कर सकते हैं कोई memos बना सकते हैं इस तरह का जो उसका खास काम है वो ही आप कर सकते हैं It is used to manage computer resources System software किसलिए इस्तमाल होता है तक आप computer की resources को manage कर सकें Application software किसलिए होता है यह कोई भी particular problem को solve करने के लिए जिसका वो software होता है उसी के लिए इस्तमाल होता है It executes all the time in the computer यह computer में हर work backend पे आपका चल रहा होता है और application software कब चलता है It executes as and when required यह तब चलता है जब हमें उसकी जरूरत पड़ती है The number of system software is less than application software Application software market में बहुत ज़्यदा है और system software उसके मुकाबले में बहुत ही थोड़े है The number of application software is more than system software System software के मुकाबले में application software बहुत ज़्यादा है System software is essential for computer to work System software हमारे computer पे हमें कोई भी काम करने के लिए जरूरी होता है Application software is not essential for a computer to work और application software जो है वो computer को चलाने के लिए जरूरी नहीं है वो आपके काम को जो आपके खास काम करना है उसके जरूरी है वो आपको उसकी जरूरत नहीं है तो आपका system वैसे ही काम करेगा यह आज का हमारा topic था Hope so आपको clear हो गया होगा कि software क्या होते हैं उनके type software कौन सी है और उसमें क्या काम किया जाता है अगर आपके कोई भी क्यूरी है तो आप comment section में उसे पूछ सकते हैं Thanks for watching, Allah Hafiz